नमस्कार में हुसनेया शर्मा स्वागत आपका चिनाप ट्वी में तहीं नज़र डालते हैं आज के मुख्य समचारों पर आम आदमी पार्टी ने आज दिल्ला डोड़ा में भाजपर सरकार का कड़ा विरोध किया उन्होंने कहा कि भाजपर सरकार दुवारा किये गए वाधे आज तक पूरे नहीं हुए हैं लोग परिशान हैं हाँ आम आदमी पार्टी महराज मलिक ने कहा कि भाजपर की मन्शा साफ नहीं है और उनका काम बीस पश्ट नहीं है उन्होंने इसरैली को बस टैंड डोड़ा स डाक बंगले तक हाथूं में बैनर और भाजबस सरकार और कई आम के खिलाफ नारे लगाए तो देखिए प्रदीप सिंग राना की रिपोर्ट बले बरस आज भी सट्कूं पर है जवान आज भी रो रहा है और जहां एक नकल हमारी पहसील के अंदर 20 रुपे में मिलती थी के अंदर ये आम आद्म के पाइड़ा का है कि हम रración के अंदर पूरी जेत्नी 90 आजिवबली हैं उनके अंदर हम ने आज जो है पादियात्रा की तो इसके अंदर जो मैं हमारा एम प्जेक्ट्यूअ था पादियात्रा का वह सब कराको यहीं था कि पूरे रियास्त जमू तो इन तमाम इशूज के उपर बेरोजगारी पे और करेफशन का सबसे बड़ा मसला जो है रियासत जमो कश्मीर के अंदर गालिब है तो इस सिलसले में हमने आज यह जो पादियात राकी कि आप लोगों पे ना जाएए क्योंकि इस वक्त जो है आम आदमी पाइटी पहली बार रियासत जमो कश्मीर के अंदर आ रही है आपने इस बात को भी जरब बड़ा सेरियस से लेना चाहिए क्योंकि इस सवाल तो आपने किया क्योंकि यहां पे इतनी सारी पारिटियां जो है पहले से ही कोई किसी की 35 साल है किसी की 70 साल है बात सुनें जी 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 बात सुनें बात सुनें बात सुनें बात सुनें बिल्लकुल इस वकत हमारे रियासत पूरी रियासत जमो कश्मीर के अंदर इस वकत 70% लोग जो हैं दिल से जुड़े हुए हैं ऐसी कोई बात नहीं है लेकिन वज़ा ये है कि आज लोग जो हैं वो देख रहे हैं कि कहीं ऐसा नहों कि बाद में रियास्त जब आम आदमी पारिटी जो है वो ऐलेक्शन ना लड़े ये इस किसंद की गुमान में जो है शको शुबात के अंदर जोग थे हमने ये कलियर कर कलियर कर दिया है कि हम रियास्त की नाइन टी की नाइनटी जो है सीटे हैं उन पर एलेक्शन लड़े उन उने ताकि हमें यहां पर विजली भी प्री मिले हमें तालीम भी मिले और उसके बाद हमें सहत का स्वास्त जो है उसके में भी हमें अच्छा इलाज मिले आज की पादियात्रा में तेरंगे का कोई जिक्र नहीं था इसकी जो इनिस्ट्रेक्शन्स थी वो पादियात्रा थी उसके इशूस जो थे हमारे पास जिन मसाइल पर हमने डिसकस करना था वो अनिम्प्लॉइमेट था करेप्शन था ये बैरोजगारी वगएरा जो थी इन पर जो हमारा जो आज का मसला था तिरंगा की निकालेंगे बाद में अभी कौन सी जल्दी है कि मिक्स करके हम क्यों चले मिक्स करके क्यों चलें आप भी बड़ा वकत पड़ा हुआ है नए सेरे से कोई प्रोटेस्ट नहीं है प्रोटेस्ट तो लोग भी करना चाहते हैं जो अलाके के अंदर बाते होती है और सरकार के नाकामी जो जवादे इन लोगों ने किये थे वो पूरे होते हुए नहीं द नीती से इनकी पॉलिसी से और इनके काम से परिशान हैं तो हम भी एक कोशिश कर रहे हैं कि जब मुकश्मीर के अंदर जो वादा इन लोगों ने किया था वो कही ने कहीं खोखला था आठ साल काफी होते हैं एक इनसान को काम करने के लिए लेकिन जब इनकी नियत सही नहीं है तो काम अच्छे से नहीं होंगे तो यकिनन जो है जो लोग सडकों पर हैं उनकी खुशाली के लिए आम आदमी पार्टी और आम आदमी उनके साथ चाना बशाना खड़ा जो कैच्छ बेलेवरस कई सालों से परिशान है उनकी खुशाली के लिए नहीं चाहूंगा जिस है पत्थर बाजी बंद होगे नावजवान जो है सडकों पर आना बंद होगे अगर इतना बड़ा काम सरकार कर सकती है तो करॉप्शन को रोक क्यों नहीं सकती है यहां लोगों को रोजगार क्यों नहीं दे सकती है इस पर भी को गदम उठाने चाहिए थै करॉप्शन सरया हो रहा है आम आदमी different की बात ह हरृई है आफ या कि सडिकों की बात की जिए कि रेकिन को कुछ ज्यटों की बात है लिकिन कुछ भाते हैं जो जो Fahren से बाहर आएंगे उनको पता है कि आज अब आ तरीके से हम प्रोग्राम आप आगे जब भड़ेंगे चलेंगे तो आप खुद देखेंगे अभी लोगों का जो गुस्सा है अभी अंदर ये अंदर मन में है जिस दिन वो बाहर फूटेगा आपको यहाद होगा जब पुराना यहाँ प्रोग्राम हुआ था तो हजारों की बीड़ हुई थी अब लोग देख रहे हैं कि क्या पता यह कुछ करें अब यह मसले हल करने वाले नहीं है चुनावी जो उसकोशिशें चल रही है जिस दिन चुनाव होंगे आप खुद भी देखेंगे चिनाव वैली नहीं पूरा जमुकिश्मीर हिला के रख देंगे चांबन जिले को सवतंतादा दिवस से पहली ही हाई अलर्ड पर रखा गया और संत्री सतर्क था और जवानू के बैठक बैरक के सामने डिवाइस में विस्फोर्ट हो गया तो देखे ताही मुश्ताक की रिपोर्ट क्या पूरा जो गाया तो डिवस्फोर्ट नवहें जो पूराइस तोर्ड़। तोर्ट नेश्ट से चर्ची के की रूट प्रशे। ृश्ब होच्तिरिक बैठक रखिबूस्तों पूरा जो जो टार। पर प्रशेश्ट जो प्लिस्तिष्क प्लिस दिस्टाज़ुhando इन ब्रामवान इसके already कुछ टोप इन इन ही पूए रूट नहीं केम व लिज इन पूज्वन झालोट लिए अ रड़ादा के से।जिछ टो पसी मत प॥ूआ है भी तूए इन control फ़्ट ने च्पोरिस लाल सिंग सिंग व्रीज झाओ फ्लिफूनिय। ट्रीज ठीजुडिज रूट टो एंड लाल सिंग, 55-F and SPO SHAKEEL एंप 23, अंप्रपल्ट नब शेंग मान स्टेंटर इंग टृनिय। The unknown terrorists taking advantage of the darkness fled from the spot. On this, a case F.I.R. No. 69-2022 under Section 307-120-B-121-IPC and Explosive Act was registered in Police Station Ghul and investigation was taken up. Soon after the incident, security forces including J.K.P., Army, C.R.P. launched a massive joint operation in the jurisdiction of Indh and Ghul and adjoining areas in order to apprehend the persons responsible for the attack. During the course of investigation, I.O. visited the spot along with F.S.L. team and collected several evidences from the scene of crime including trace of explosives used and footprints of the terrorists. Also, a handwritten piece of paper was found near the post which claimed the attack and it came to fore that J.K.G.F., i.e. J.M.U. Kashmir-Gaznavi force had claimed the responsibility of the attack. Investigation revealed that J.K.G.F. earlier used to have presence only in Rajwari-Punch districts of J.K.U.T. and in view of this, I contacted S.S.P. Rajwari, who disclosed that one Talib Hussein, son of Haider Shah, resident of Draj, Buddhal Rajwari of L.A.T. Outfit, who was arrested on July 4, 2022 during his sustained questioning, had revealed that he had visited Ghul area of Ramban district in 2021 to give money to a person who is resident of Ghul area. Acting on this lead, given by Rajwari police, intense coordinate search operation was launched in Ghul market area and after thorough search and linking of the input, one suspect, namely, Shad in Padayar, son of Abdul Sathar Padayar, resident of ward number 4 Ghul, was picked up for questioning. The suspect was put to sustained questioning during which he confessed to the hatching of criminal conspiracy to the effect of reviving the militancy in Ramban area which was to start with the onset of lobbing of this explosive device on the police post in. After further questioning, he further disclosed the identity of his accomplice in the conspiracy as Mohammad Farooq, son of Sanaula, resident of Mahakund Ghul. They used to act as handlers of the JKGF wherein they were given funds from the Tanzeem and were in the process of recruitment of the youth to revive militancy in District Ramban. The two persons, namely Shahadeen and Mohammad Farooq, during sustained interrogation, confessed that Mohammad Farooq had received cash amounting to the tune of 50,000 from one person whose identity is yet to be ascertained and who had assigned the task of attacking security forces establishment to both Shahadeen and Farooq. The bank statement of Shahadeen Padyar was also obtained and perused, which also corroborated the facts revealed during his confession. It was also found during investigation that the claim for the blast was written in the handwriting of Shahadeen Padyar, prima facie, it reveals that the handwriting of Shahadeen Padyar matches with the handwritten note that we got from the scene of crime on 2nd of August. Moreover, from the possession of Mohammad Farooq, three SIM cards have been recovered apart from his mobile phone, which is already carrying two SIM cards. The electronic surveillance team of District Ramban is further working on technical inputs to establish further evidence. After this revelation into the incident case, new sections of Unlawful Activities Prevention Act 1967 under the sections 16, 17, 18, 18 , 19 , 20 , 38 and 39 of UAPA have also been added. More arrests are expected in the incident case after the identification of the person who were financing these two terrorists. I would also like to announce that DIGDKR Sunil Gupta sir has announced reward for exemplary bravery displayed by the sentry and I would like to place on record the commendable teamwork which has been displayed by my officers. Today, SDPO Ghul could not be with us because he is not well and he is running high fever, but he ensured that even during this proper coordination is done and his work is not affected in any way during the entire investigation. In his place DSP headquarter Pradeep Singh Sen, he took stead in the case and ensured that things are worked on ground in the absence of SDPO Ghul. I would also like to share that similar enthusiasm was displayed by all the SHOs and ICPPs of the subdivision Ghul and SHO Ramban and my own TPO's IT Wing who tirelessly worked day in and out to solve this case which ultimately we were able to crack within 72 hours of the blast. Thank you. In this case, there were 50,000 rupees which I have told you that he confessed that I had to get for the blast. In this case, there were some contacts coming in front of them, but as such they were not in our OGW list. If this is a one-off case, I will tell you that we have to get them so quickly as soon as possible. So, if you think about new recruits in this case, you think about new recruits in the militancy, then you will be afraid of J.K.Police.com. and then you will be afraid of any recruits. In this case, you will be afraid of the recruits in the Do-da. D.C. Vika Sherman has today in Mini Meeting Hall in DC D.C. कारियले में जिला सडग सुरक्षा सिमती DRSC की बैठकी अध्यक्षता की किष्टवार में युवाओं और सैना के बीच दोस्ती के मौजूदा बंदन को और मजबूत करने के प्रयास में भारति सैना ने युवाओं के लिए 15 दिनों की लंबी कैरमबोर प्रतियोगता अयुजिन कर्ये की पहल की कारिकरम का मुख्यों देश सांप्रधायक सोहर्द और छात्रों में खेल भावना का विकास करना था की लाये का विकास का विकास में जोचा है सो अद्सक्तरों में हमे घूदा खेल सांप्रीवादा फ्टशह शया को और शीं ग। करों opposованexist से जए है झाल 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 खड़ी के हाइर सकेंडरी स्कूल में डिप्टी कमिशनर रामबन की डायरेक्शन में एक जोनल लेवल क्वीज कंपुटिशन इवेंट और्गनाइज किया गया जिसमें पांच अलग-अलग स्कूली बच्चों ने भाग लिया तो देखे सजाद हैमद खांडी की रिपोर्ट आज जो आप यहां पर क्यूज कंपुटिशन में जो पाटिस्पेट किया कितना एक्सपूजर इस तरह के प्रोग्राम से मिलेगा जी फस्ट आफल मेरा नाम आईशाफ्टर है मैं कलास अल्यांद आर्ट स्ट्रेम से हूँ तो इस कुईज के बार में मेरा यही कहना है कि य कुईज में हार में जये हैं बाटी हमारे नियुक्यूर थी फ़ Olivier हमérience हो कि हमें जो चीजें पता मेरा अब फेसान कि पहले जब हमें स्टाटि में कुएwo ऊसो बहुने जरुए हैं अढ़ी फरे चीज़े हैं सब्स्ब्स कर पहले जब हम सब्सक्श कर दोने पर वेक्सिश कर प्रोग्राम्स वेगरा जो इवेंट्स आगनाज होते हैं, अगर हायर स्केंटर स्कुल खड़ी की बात की जाए जहां पर इस तरह का प्रोग्राम शायद ही पहली बार देखने को मिला। और मैं यही कहना चाहता हूँ कि एक जो फिलोस्फर के उसने कहा था कि नॉलेज देखने पावर और थैंक यू आपकी स्कुलीं कहां से हुई है? आपकी स्कुलीं के जो अच्छे पड़ाते हैं उनके पास पड़ा है और मैं उनको यही दुआ करता हूँ आपकी स्कुलीं के उनके पास पड़ा है और दो आपकी स्कुलीं के अपकी स्कुलीं को आपकी स्कुलीं के लिए काहां से हुई है? मेरे स्कुन ही बोविट मिडल स्कूल काम श्री उसके बाद मैं नाइक थे में रामन नाशनल अकाडमी से पड़ा और मेरे स्कुन ही हाई स्कुन ही लेकिन मैंने जिस टीचर के पास बाद हर एक नाइक नाइक फॉर्स्ट अफॉर्स आफ आल I would like to thank you that you have come here and you covered the whole event and I would also like to thank deputy commissioner Raman and chief education officer Raman who had desired that a quiz contest be held in all the zones of district Raman and we took the initiative then after that we made necessary preparations for this quiz contest and hopefully today this quiz contest ended successfully in which five teams from zone 30 participated so I would like to tell everybody because you see that civil society members persons of local standing students and several other people witness this great event so such kind of competitions create a kind of awareness among the students and inculcate the competitive spirit among the students which is the need of the of the school they have a great sign for all of us that all the teams and even particularly the students of this school they have are very much interested in such kind of competition so that they gave us the opportunity to thank them and we did our best we did our best to hold this all-important event देखे ये आज जो कुईज कमपटिशन हुआ ये असल में डिशी साब की डिरेक्शन थी डिशी साब की डिरेक्शन हमें सियो साब की वसातत से पहुंची और च्छे तारीख के उन्होंने मुकर्र किया था आज का दिन तो इस में जो एनिस्टीक्शन थी कि अपने हैसी को की साथ कुछ हैसी पुलूस को मिला जाए तो मैंने 3 निस्टीक्वोज को इसके साथ इन्वालो किया हैसी कंडरी महु और हैसी कंडरी खड़ी और इस तरह से 5 ग्रुप हमारे पास थे इस कमश्चन में हिसा लेने के लिए क्विज कंप्शन से मुझे इतनी उमीद नहीं थी कि बच्चा इतना हिसा ले इतना मुझे पास है यानि मुझे ख्याल था शायद ये हर सवाल में ना ना करेंगे लेकिन यानि हमारा दिल बाग बाग हुआ बलकि जो भी हमारे साथ शरी के कार थे मेहाना ने गरामी थे हमने नहां मौज़र शेहरीं को भी बलाया था और हमने तासिफदार साब को भी दावत दी थी और सवानिस्पेटर साब को भी दावत दी थी इस तरह से बीडी सी चेर्में वो आये थे और दूसरा डीडी सी परसन यहने बहुत सो लों को बलाया था लेकिन हर एक ने हालांकि ग् हजूस होते गए हम इतना दिल्चस्प मकाबला रहा और पूरे लोगों से हमें यही मिला और स्टूड़ेंटर से की ऐसे प्रोग्राम जो ह हर माह होने चाहिए अगर हर माह नए लने हर दो माह में ऐसे होने चाहिए इस से तुलबा में बेहिदारी आएगी पूरे अलाके मे आएगा जो सलाहेते पसे पर्दा है वो सामने आएगी जिस से दूसरे बच्चों को भी आगे बढ़ने का मौका मिलेगा डोड़ा में जिलाविकास परिशद के अधिक धनंतर सिंग कोतवाल ने वीभिन प्रमुक जोजनाओं के तहत उनके प्रदर्शन की समिक्षा के लिए डी सी कार्यले और जे पे डी सी अल विभाग की बैठक बुलाई इसके अलावा एन एच आई डी सी अल अजेंसु के साथ आम जनता के मुदों को भी साजा किया आज की हिंदी समचार यहीं पर समाप्त होते हैं धन्यवाद